है जो S1 Pro में आपको मिलता है, लगभग सारा ही फीचर मिल जाएगा, लेकिन इसमें सिर्फ रेंज जो है उस वो आपको कम मिलेगा, लगभग 30-40 किलोमीटर का डिफरेंस रहेगा। और नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका। जैसा कि आपको पता है, ओला के पिछले दिनों भाविश अग्रवाल, यानी उनके जो सीईओ हैं भाविश अग्रवाल, इन्होंने तीन बड़े अपडेट किए हैं ओला से रिलेटेड। तो इस पूरे वीडियो में आपको ती, तीनों अपडेट के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो को पहले से ही लाइक कर दीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो पहला अपडेट हुआ है कि ओला अपने बाइक भी लॉन्च करने वाली है। जी हाँ, ओला जो है अपनी बाइक लॉन्च करने वाली है और ये बाइक बड़ा ही सुपर बाइक होगा और ये लगभग आपको 2023 के अंदर ही आ जाएगा। जी हाँ, 2023 में, यानी अभी से एक साल बाद मान के चलिए कि ये ओला बाइक हमारे पास आ जाएगा। अभी तक जो है वो स्कूटर स्कूटी में डील कर रही थी, इलेक्ट्रिक स्कूटी में, लेकिन इलेक्ट्रिक बाइक में भी आ रही है और ये बहुत बड़ा अपडेट है। सेकंड जो बहुत बड़ा अपडेट है वो है कि ओला ने अभी कार भी लॉन्च करने का सोचा हुआ है और इसका अनाउंसमेंट भी कर दिया है उन्होंने, और ये कार जो है 2024 तक आ जाएगी। जी हाँ, 2024 तक आ जाएगी। और कार के मा-, मामले में उनका कहना भी है कि जो अभी के समय में इलेक्ट्रिक कार है और जो बेस्ट कार है, जैसे कि टेस्ला की कार मान लेते हैं या अमेरिकन इन-, अ, इंडस्ट्री में चल रही है, तो वहाँ पे मिनिमम जो उसका कॉस्ट होता है वो 75,000 डॉलर होता है, जो लगभग इंडियन रुपीज़ से, अ, देखें तो वो लगभग 50 लाख का होता है। लेकिन इंडियन मार्केट के हिसाब से यहाँ पे कार यदि बिल्ड करेंगे तो यहाँ पे एवरेज कॉस्ट जो है वो 20 लैक्स के आसपास रखना पड़ेगा। तो इसी को ध्यान में, इसी कॉस्ट को ध्यान में रखते हुए उन्होंने अपनी लिथियम आयन बैटरी की फैक्ट्री भी डाली है और कार का भी अभी 2024 में आने वाली है, तो उसी, अ, कॉस्ट को ध्यान में रखने, अ, के बाद आएगी और ये लगभग 20 लाख के आसपास ही आएगी। जी हाँ, 20 लाख के आसपास ही ये कार आने वाली है। तो ओला की कार, अ, इलेक्ट्रिक कार आपको आएगी और ये कार जो होगी वो सुपर कार होगी और एकदम मॉडर्न जो कार होता है वो होगा। थर्ड और सबसे बड़ा जो अपडेट है, अभी तक आपने देखा था कि Ola Electric scooter में S1 Pro ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिल रहा था। S1 की इन्होंने बात की थी लेकिन वो लॉन्च नहीं कर पाए थे, तो अभी ये S1 भी लॉन्च हो गया है और S1 में मोस्ट, मोस्टली जो फीचर्स है जो S1 Pro में आपको मिलता है, लगभग सारा ही फीचर मिल जाएगा, लेकिन इसमें सिर्फ रेंज जो है उस, वो आपको कम मिलेगा, लगभग 30-40 किलोमीटर का डिफरेंस रहेगा। और ये बाइक आपको 1 लाख रुपए में आ जाएगी और इसकी रेंज जो होने वाली है वो ट्रू रेंज जो है वो 131 किलोमीटर है, तो यानी सिंगल चार्ज में 131 किलोमीटर ये चल जाएगी। और मैं मानता हूँ कि 1 लाख के रेंज में ये कार, ये स्कूटी जो है, ये इलेक्ट्रिक स्कूटर है जो बेस्ट होने वाली है। तो ये तीन बड़े अपडेट थे। आ, आ, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।